हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है Green India Family चैनल पे। तो आज हम बात करने वाले हैं भारत की नदियाँ के बारे में, प्रमुख नदी, प्रमुख क्वेश्चन जो भी होगा, शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा लें ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए हम नदी का क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। पहले क्वेश्चन से, कावेरी नदी का उद्गम स्रोत क्या कहाँ है? तो ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ हैं। कावेरी नदी का उद्गम स्रोत कहाँ है? तो ब्रह्मगिरी पहाड़ियाँ हैं। बेतवा नदी किससे मिलती है? यमुना से। यानी कि बेतवा नदी जो है किसमें समाहित हो जाती है? यमुना नदी में। अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कौन सी नदी प्रसिद्ध है? कोसी नदी। अपने मार्ग में परिवर्तन करने के लिए कौन सी नदी प्रसिद्ध है? तो कोसी नदी है। ये कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। कोसी नदी कहाँ है? बिहार में है। इसे बिहार का शोक बोला जाता है। कोसी नदी को क्या कहा जाता है? बिहार का शोक कहा जाता है। आगे भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहाँ पर मिलती है? तो देवप्रयाग में मिलती है। भागीरथी और अलकनंदा जो है गंगा में कहाँ मिलती है? देवप्रयाग में मिलती है। सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियाँ कौन सी है? गंगा और ब्रह्मपुत्रा। सुंदरबन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियाँ कौन सी है? गंगा और ब्रह्मपुत्रा है। भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? गंगा है। भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? गंगा है। किस नदी का उद्गम जो है भारत में नहीं है? ब्रह्मपुत्रा में। किस नदी का उद्गम भारत में नहीं है? ब्रह्मपुत्रा में है। तो ये कहाँ से निकलती है? ये निकलती है तिब्बत से, ठीक है। ब्रह्मपुत्रा नदी कहाँ निकलती है? चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है, तिब्बत से। दक्षिण भारत की लंबाई का क्रमानुसार नदियों का क्रम कौन सा है? सबसे लंबी नदी जो है गोदावरी है, उसके बाद कृष्णा, फिर महानदी है, नर्मदा है, कावेरी है। तो सबसे बड़ी नदी कौन सी दक्षिण भारत की? गोदावरी है। उसके बाद बड़ी है कृष्णा, उसके बाद बड़ी महानदी, नर्मदा और कावेरी है। इसका क्रम याद रखेंगे, गोदावरी, कृष्णा, महानदी, नर्मदा, कावेरी। आगे है जय मंगली और चित्रावती किसकी सहायक नदियां हैं? तो पेन्नार की है। कौन सी नदी का है? पेन्नार की है। आगे कावेरी नदी किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? कर्नाटक और केरल। कावेरी नदी किन किन राज्यों से होकर गुजरती है? तो तीन राज्यों से गुजरती है, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, ठीक है। कावेरी नदी कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु से होकर गुजरती है। आगे गोविंद बल, गोविंद बल्लभ पंत सागर किस नदी पर बनाई गई कृत्रिम झील है? तो ये रिहंद नदी पर। ये कहाँ है? यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है। गोविंद बल्लभ पंत सागर किस नदी पर बनाई गई कृत्रिम झील है? रिहंद नदी पर है, जो कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में पड़ता है। कावेरी नदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में। कावेरी नदी कहाँ गिरती है? तो बंगाल की खाड़ी में गिरती है।
भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर है? हुगली। भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर है? तो हुगली नदी है। पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? सिंधु। पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? सिंधु है। गंगा की सहायक नदियाँ में कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? सोन नदी। गंगा की सहायक नदियों में कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो सोन नदी मिलती है। ये पटना के पास गंगा में आकर मिल जाती है। ठीक है, उत्तर की ओर इस तरह से दक्षिण दिशा से आती है, उत्तर की ओर बहते हुए गंगा में पटना के पास मिल जाती है। आगे भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियाँ कौन सी है? तो कावेरी, गंगा और महानदी है। भारत में डेल्टा बनाने वाली नदियाँ कौन सी है? कावेरी, गंगा और महानदी है। भारत की प्रमुख नदी कौन सी है? गंगा नदी। भारत की सबसे महत्वपूर्ण और प्रमुख नदी कौन सी है? तो गंगा नदी है। भारत की चौड़ी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्रा नदी है। भारत की चौड़ी नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्रा नदी है। और ब्रह्मपुत्रा नदी में ही सबसे बड़ा द्वीप माजुली द्वीप है। कौन सा द्वीप है? सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप है। ब्रह्मपुत्रा नदी में है, जो विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है। आगे प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो गोदावरी है। उसके बाद किसका स्थान आता है? कृष्णा का आता है। ठीक है, भारत की सबसे बड़ी वा, बड़ी वाह नदी कौन सी है? तो गंगा है। भारत की सबसे बड़ी बहने वाली नदी कौन सी है? गंगा है। केंद्र सरकार ने किस राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया है? तो गंगा को। भारत ने भारत भारत केंद्र सरकार ने किसे राष्ट्रीय नदी का दर्जा दिया गया है? तो गंगा को। यानी गंगा जो है भारत का राष्ट्रीय नदी है। आगे कि किस नदी का सर, सर्वाधिक बड़ा जल संग्रहण क्षेत्र है? गोदावरी का। जल ग्रहण करने वाला सबसे बड़ा नदी कौन सा है? तो गोदावरी है। किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो कावेरी को। दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? कावेरी को। देखिए क्वेश्चन इसमें बनता है कि दक्षिण भारत की गंगा तो कावेरी हो जाता है, लेकिन ये पूछा जाए दक्षिणी गंगा किसे कहा जाता है? तो गोदावरी को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? गोदावरी को। ठीक है, दक्षिणी गंगा गोदावरी को, दक्षिण भारत की गंगा कावेरी को। कौन सी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? नर्मदा। कौन सी नदी ज्वार नदमुख का निर्माण करती है? तो नर्मदा नदी हो जाएगा। सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी जो हिमाचल प्रदेश से होकर बहती है? सतलज। सिंधु नदी की कौन सी सहायक नदी जो हिमाचल प्रदेश से होकर बहती है? तो सतलज नदी हो जाएगा। विश्व का बृहत्तम डेल्टा किसके द्वारा निर्मित होता है? तो गंगा एवं ब्रह्मपुत्रा। विश्व का बृहत्तम यानी सबसे बड़ा डेल्टा किसके द्वारा निर्मित होता है? तो दो नदियां हैं, गंगा और ब्रह्मपुत्रा है। कौन सी नदी विंध्य सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच बहती है? नर्मदा। कौन सी नदी विंध्य सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच बहती है? तो नर्मदा नदी हो जाएगा।
आगे देखते हैं, पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों का उनके नदी बेसिन के घटते आकार के आधार पर सही अनुक्रम क्या होगा? तो नर्मदा, तापी, माही, साबरमती। ठीक है, पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों का उनके नदी बेसिन के घटते क्रम के अनुसार कौन सा होगा? नर्मदा, तापी, माही, साबरमती। गुजरात में ताप्ती नदी पर मानव निर्मित झील कौन सी है? उकाई। गुजरात में ताप्ती नदी पर मानव निर्मित झील कौन सी है? तो उकाई है। पश्चिमी चंपारण जिले में स्थित त्रिवेणी नहर में किस नदी में पानी आता है? गंडक नदी से पानी आता है। पश्चिमी चंपारण जिले में एक नहर है त्रिवेणी नहर, तो त्रिवेणी नहर में पूछता है कि किस नदी से पानी आता है? तो गंडक नदी से पानी आता है उसमें। अगला है दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से। दामोदर नदी कहाँ से निकलती है? छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। स्टेनली जलाशय किस नदी पर स्थित है? कावेरी नदी पर, जो तमिलनाडु में है। स्टेनली जलाशय किस नदी पर है? कावेरी नदी पर है। और वो कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु में पड़ता है। कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए जानी जाती है? कोसी। बताए थे आपको कि बिहार का शोक कोसी को कहा जाता है। बिहार का शोक कोसी को कहा जाता है। अगला है कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? बेतवा नदी। दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है कौन सी नदी? बेतवा नदी होता है। सोन नदी भी होता है जो गंगा में आकर मिलता है, जो दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होता है सोन नदी, और बेतवा नदी भी है। किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? तो ताप्ती नदी। किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? ताप्ती नदी हो जाएगा। दक्षिण भारत की नदियाँ में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी है। दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी है। असम और पश्चिम बंगाल की सीमा कौन सी नदी बनाती है? संकोश नदी। असम और पश्चिम बंगाल की सीमा कौन सी नदी बनाती है? संकोश नदी। अमरकंटक के पठार में कौन सी नदी निकलती है? सोन, नर्मदा और महानदी। अमरकंटक के पठार से तीन नदियाँ निकलती है। कौन कौन सी नदी है? सोन, नर्मदा और ताप्ती नदी। अमरकंटक के पठार से तीन नदियाँ निकलती है, सोन, नर्मदा और ताप्ती नदी। सोन नदी जो निकलती है उत्तर की ओर, नर्मदा निकलती है आपका पश्चिम की ओर और सॉरी पूर्व की ओर, और महानदी निकलती है सॉरी नर्मदा निकलता है आपका पूर्व पूर्व की ओर, और ये महानदी निकलता है पश्चिम की ओर। ठीक है।